2014 में नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री बने, जहां भी जाते हैं, वाइदे करते हैं, देश की बात करते हैं, यहां रोजगार की बात की, दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा, अभी मुझे बताया गया, कि उन्होंने कहा था, यहां भाशन में कहा था, किसान का नमक मेंने खाया है, मैं एक किसान की रक्षा करूँगा, कहा था, कहा था, अब देखिये, CRPF पर आकरमन हुआ, CRPF के जवान शहीद हुए, अपने पबलिक रिलेशन्स को, अपने PR को छोड़ नहीं सकते हैं, ये हम में और उमने फरक है, आप मेरे भाशन सुनो, जितने सुन में हूँ, कोई भी जूटा वाइदा, एक जूटा वाइदा मेरा निकाल के दिखा दो, एक, एक बार मुझे दिखा दो, कि आपने वहाँ जाके ये कहा, और वो आपने पूरा नहीं किया, और दूसरी तरफ, मैं आपको चैलेंज देता हूँ, प्रधान मंत्री का एक सच्चा वाइदा आप मुझे दिखा दो, उनके आप सब भाषन देखो, कहीं उन्होंने सच्चाई की बात की हो, जो उन्होंने कहा, वो करा हो, तो मुझे उस वीडियो क्लिपिंग का, मुझे बिजवादू प्लीज, मैं ढून रहा हूँ अभी तक ढून रहा हूं से, पूरे हिंदुस्तान को कहा, पूरे हिंदुस्तान को कहा देखो, दो करोड युवाओं को हर साल, दो करोड युवाओं को हर साल मैं रोजगार दूँगा, हमने लोकसभा में पूचा, मध्यप्रदेश के चुनाओं से पहले हमने लोकसभा में पूचा, बहिया बताईए, हिंदुस्तान की सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार कितने युवाओं को रोजगार देती है, उनका मंत्री खड़ा होके कहता है, साल में एक लाक युवाओं को हम रोजगार दे पाते हैं, पच्चिस साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है, मतलब 450 युवाओं को 24 गंटे में रोजगार मिलता है, और उधर नरेंद्र मोदी चीरी मीटिंग में, मेक इन इंडिया, स्टार्ट अप इंडिया, दाएं देखो इंडिया, बाएं देखो इंडिया, उपर देखो इंडिया, नीचे देखो इंडिया, वाईयू से ना, हेल, सत्तर साल से हवाईजाज मना रही है, सत्तर साल से, यहाँ पर शायद पास में आपकी ओर्डिनेंस फैक्टरी, नासिक में हेल है, मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ, एच चेल ने क्या गल्ती की, वो जो मिराज हवाईजाज गया, जो सुखोई हवाईजाज हिंडुस्तान की रक्षा कर रहा था, वो क्या अनिय लंबानी ने बनाया था, वो एच चेल ने बनाया था, और सत्तर साल से वो बना रहा हूँ, सत्तर साल से, नाथ हवाईजाज, मिग हवाईजाज, सुखोई हवाईजाज, मिराज हवाईजाज, जैगवर हवाईजाज, लिस्ट है, दूसरी तरफ, अनिय लंबानी जी ने 45,000 क्रोड रुपए कर्जा ले रखा है, एच चेल ने 3,000 क्रोड रुपए सरकार को वापिस दिया है, हवाईजाज जिन्दगी में अनिय लंबानी ने ने बनाया, शायद उसको कागस कापीस दे दिया, वो कागस का हवाईजाज ना बना पाई, दस दिन पहले कंपणी खुलती है, दस दिन पहले, नासिक के युवावों से रोजगार चोरी किया जाता है, देश में आप कहते हो रोजगार दिलवाऊंगा, रोजगार के लिए जो छोटे उदियोग चलाते हैं, छोटे छोटे दुकानदार, जो छोटी फैक्टरी चलाते हैं, मिडल साइज बिजनस जो करते हैं, उनको बैंक लोन की ज़रुवत होती है, उनको पहले आपने नोट बंदी से मारा, पूरे देश को लाइन में कड़ा कर दिया, विजय कहां देखिए, काले धन के किलाव लडाई है, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, काले धन के किलाव लडाई थी, तो लाइन में, इमांदार गरीब जनता क्यों थी? लाइन में अनिलंबानी क्यू नहीं था? निर्व मोधी क्यों नहीं था, मेहुल चोक्षी क्यों नहीं था, ललत मोधी क्यों नहीं था, विजय मालिया क्यों नहीं था गरीब संता लाइन में और ये 20-25 लोग बैंक के पीछे AC कमरे में अपना काला धन सफेद कर रहे हैं नरेंद मोदी कहते हैं काले धन के किलाफ लड़ाई लड़ाई लड़ रहा हूं हद होती है उसके बाद उसके बाद कहते हैं बारा बजे रात को कहते हैं चलो गबर सिंग को लाते हैं GST लाते हैं तो आप 15 लोगों का 3.5.5 लाख करोर रुप्या करजा माफ कर सकते हो हिंदुस्तान के किसान का आप एक रुप्या माफ नहीं कर सकते हो माराश्टे के किसान का आप एक रुपया नहीं माफ कर सकते हूँ बड़ बड़ भाशन दिये आप मुझे बताओ आपको कितना पैसा मिला यहां कर्जा माफी हुई है ना कितना पैसा मिला आपको मुझे बता दो चीफ मिनिस्टर के भाशन, मोदी जी के भाशन कोई फाइदा हुआ आपको, MSP मिलती है मध्या प्रदेश, राजिस्तान, 36 गर में चुना हुआ हर मीटिंग में मैंने कहा देखिए बाकि सब कुछ आप छोड़िए मैं आपको एक गैरंटी देता हूँ हर बाशन में कहा दस दिन के अंदर मध्या प्रदेश, 36 गर राजिस्तान में आपका कर्जा माफ हो जाए ये मैं आपको गैरंटी देता हूँ और मैंने ये भी कह दिया 36 गर में मांगती मैंने ये भी कह दिया देखिए कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आईगी द्धान के लिए आपको 2500 रुपे मिलने शुरू हो जाएगे और मैं गर्ब से कहता हूँ दस दिन नहीं लगे दो दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी ने काम कर दिया उदर 15 साल से मतलब बाशन चल रहे हैं नहीं कर सकते हैं पैसा नहीं है पैसा है हाँ न वो तीन चीफ मिनिस्टर ने दो दिन में काम करके दिखा दिया अब आदिवासियों की जमीन के पीछे पड़े हुए हैं हम आदिवासी बिल लाए पैसा कानून लाएं साफ लिखा है उसमें आदिवासी से जमीन नहीं ली जा सकती है नहीं चीनी जाएगी और उसका हक उसको दिया जाएगा मगर ना मोती जी का कहना है आदिवासी की जमीन चीन कर हम अपने 15-20 उर्योग पती मित्रों को दे के ही रहेंगे और मैं आपको स्टेज से बता रहा हूँ और आप अच्छी तरह सुन लीजिए आदिवासीयों की जमीन किसानों की जमीन हम आपको छीनने नहीं देंगे कुछ भी हो जाएगे बट्टा पर सौल में नियामगिरी में आप याद रखिए लड़ाई कौन लड़ा था कौनसी पार्टी लड़ी थी आप याद रखिए जमीन अधिकरन बिल कौनसी पार्टी लाई पैसा कानून आदिवासी बिल कौन सी पार्टी लाई थी कॉंग्रेस पार्टी लाई थी सब लोग खिलाब हो गए थे एक इंच पीछे नहीं आटे हम हमने साफ कह दिया देखिए जमीन किसान से आदिवासी से पूछे बिना नहीं ली जा सकती और अगर जमीन आदिवासी किसान देना चाहता है तो मार्टी ट्रेट से चार गुना जादा पैसा पहले उसके बैंक में डालिए फिर जमीन लीजिए और ये कानून हमने पूरे हिंदुस्तान में लागू कर दिया सबसे जादा ब्रष्टचार जमीन में होता है पूरा हिंदुस्तान जानता है आप सिरह ला रहे हैं सही बात बोली न मैंने है ना गरीब से किसान से जमीन चीनी जाती है उसको सही दाम नहीं दिया जाता इसे बड़ा ब्रस्टाचा नहीं हिंदुस्तान में और आप देखिए जब कॉंग्रेस पार्टी जमीन अधिकरण की बिल के बात कर रही थी जो चौकिदार जी क्या कर रहे थे चौकिदार जी पार्लिमंट में खड़े थे और जमीन अधिकरण बिल को रद करने की कोशिश कर रहे थे तीन बार और इस देश के हर आदिवाज़ी को हर किसान को ये बात सुननी है और समझनी है कि आपके प्रधान मंत्री जोकिदार जी ने तीन बार तीन बार इस बिल को खतम करने की कोशिश की और तीन बार उनके सामने कॉंग्रेस पार्टी खड़ी रही हमारे पास जाधा MP नहीं है 40-45 MP हैं लोग सबा में दिन भड़ हो वहाँ आपके लिए खड़े रहे एक इंच पीछे नहीं हटे उसके बाद मन की बात में नरेंदर मोधी जी कहते हैं मैं तो करना ही नहीं चाहता था मैं तो रद करना ही नहीं चाहता था क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी ने आपको रोका मुझे चौकित मुझे प्रधान मंत्री नहीं बनना मुझे चौकिदार बनना है चौकिदार बनाओ चौकिदार बनाओ और फिर सीधा तीस हजार करोर रुपए अनि लंबानी जी की जेब में